हलो दोस्तो नमस्कार आप देख रहे हमरा यूटूब चैनल चोपडा एजुकेशन और मैं हूँ हरसाई चोपडा दोस्तो कल के वीडियो में मैंने EWS के कुछ रूल चेंजिंग के बारे में बताया था तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो चैनल सर्च करके वो वीडियो जरूर देख लें आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि नीट 2020 के लिए EWS की कटोफ क्या रहेगी नीट 2019 में ऐसे कौन से स्टेट थे जिनमें EWS की कटोफ OBC से भी कम रही थी साथ ही साथ यह भी चर्चा करेंगे कि 15% आल इंडिया कोटा में EWS की कटोफ पर क्या इफेक्ट होगा और यह सर्टिपिक्ट हम कैसे बनवाएं तो दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले आप से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकोन प्रेस करें वीडियो को लाइक वा ज्यादा शे ज्यादा शेयर करें तो सबसे पहले हम नीट 2019 की EWS जनरल वाई OBC की कटोफ पर एक नजर डालते हैं और देखते हैं कि ऐसे कौन से स्टेट हैं जहां पर EWS की कटोफ OBC से कम रही थी तो सबसे पहले हम माराश्टर के फर्स्ट राउंड की नीट 2019 की कटोफ के बारे में बात करते हैं तो इसमें जो 70% का रिजर्वेशन कोटा होता है उसमें UR की जो कटोफ रही थी वो 541 मार्च रही थी EWS की 493 मार्च रही थी OBC की 519 रही थी 30% वहां का रिजनल कोटा है उसमें 563 UR की कटोफ रही थी EWS की 510 रही थी OBC की 530 कटोफ रही थी तो महराश्टर इस्टोट में OBC की जो cut-off है वो EWS की cut-off से ज्यादा रही थी यानि कि EWS की cut-off OBC से भी कम रही थी इसके बाद में बात करें बिहार के cut-off की तो बिहार में भी UR category की 599 cut-off रही थी और BC यानि backward cast की 584 रही थी RCB की 582 रही थी जहां EWS की 580 cut-off रही थी इसके बाद में MP स्टेट में भी 2019 में EWS कोटा की cut-off OBC से कम रही थी तो यह 3-4 स्टेट ऐसे हैं जिनमें OBC की cut-off EWS की cut-off से ज्यादा रही थी और EWS की cut-off OBC से कम रही थी अभी हरियना की cut-off की बात करें तो जनरल category की 600 रही थी EWS की 589 ये फर्स्ट राउंड की cut-off है दोस्तों और फर्स्ट राउंड की cut-off ही 36 कटी स्टेट की है 36 कटी स्टेट के government college में UR category की 539 cut-off रही थी जहां EWS की 450 cut-off रही थी फर्स्ट राउंड में इसके बाद में हम राजस्तान के लास्ट राउंड की मोपप राउंड की बात करें थी UR की 580 EWS की 578 cut-off रही थी लेकिन UP स्टेट में फर्स्ट राउंड में cut-off ज्यादा रही थी EWS की 500 निवासी cut-off रही थी और 582 UR category की रही थी जहां OBC की 588 cut-off रही थी एक मातर UP स्टेट ही ऐसा है जहां EWS की cut-off UR category से भी ज्यादा रही थी तो यह स्टेट वाइज अलग-अलग cut-off रहती है EWS की लेकिन EWS की cut-off किसी भी स्टेट में OBC से कम रहने की यह 2020 में इतनी संभावना नहीं है फिर भी UR category से EWS की cut-off डाउन ही रहेगी अब हम बात करें कि नी 2020 में EWS की cut-off कितनी डाउन रहेगी तो दोस्तों यह अलग-अलग state की अलग-अलग cut-off रहती है जनरल category में कम से कम 3 से 10 नमबर तक यह state-wise defend करती है कि कौन से state में कितनी नमबर डाउन रहेगी तो मैं आपको state का वीडियो बनाऊंगा तब डिटेल में बता दूँगा कि कौन से state में कितने marks तक डाउन रह सकती है जनरल category से कितने marks तक कम रहने की संभावना है EWS category में अब हम बात करें 15% आल इंडिया कोटा में EWS का ज्यादा फरक देखने को नहीं आएगा क्योंकि आल इंडिया कोटा में Central University में ही EWS का कोंटा implement होता है इस कारण marks में कोई इतना फरक नजर नहीं आएगा अब हम बात करें कि यह आपने certificate कैसे बनवाना है तो दोस्तो EWS का certificate बनवाने के लिए अलग-अलग state में अलग-अलग rules है common rule यह है कि आपको एक निश्यत format में application form भरकर तैसिलदार, district magistrate या फिर सब-divisional officer के office में जरूरी documents के साथ में जमा करवाने होंगे इसमें आपको जो lower rank के हैं जैसे पठवारी वगरा उनसे पहले आपको signature वगरा करवाने होंगे राजस्तान स्टेट में इसे इमित्रे center पर बनवाया जा सकता है तो दोस्तों यह जानकारी थी EWS के बारे में आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करके bell icon फ्रेस करें वीडियो को like वा ज़्यादा ज़्यादा शेयर करें स्टेट की category wise कटोब हम जल्दी लेके आएंगी तो मिलते हैं नई जानकारी की साथ में नए वीडियो में तब तक आप से लेते हैं विदा जय हिंग